हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जिनेंद्र, जय श्री महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे इस वीडियो में, जहां हम बात करेंगे Stock Market की, Nifty, Bank Nifty और कुछ स्टॉक स्पेसिफिक की। आगे कल की रणनीति, कल शुक्रवार है, वीक का आखिरी दिन, उसकी चर्चा करने से पहले हमने आज क्या रणनीति बनाई थी और उसमें क्या हुआ, हम उसका एक ओवरव्यू कर लें, फिर कल की बात करते हैं कि कल हमें क्या करना है। Nifty जिस दिन से वॉर की खबर आई है उसके दूसरे दिन से मैं आप लोगों को सिर्फ एक ही बात कह रहा हूँ कि मुझे Nifty कमज़ोर नहीं लग रही है। और सबसे बड़ी बात, वो जिस तरीके से मूवमेंट दी थी, आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि एक दिन गैप डाउन ओपन हुई, एक दिन गैप अप ओपनिंग हुई, फिर गैप, फिर वापस से नीचे आई, लेकिन वो काफ़ी अच्छे सपोर्ट के दायरे में थी। 150 का उसका सपोर्ट था पहले, 150 को ब्रेक करके नीचे गई, 150 तक आई, फिर नीचे गई। तब मैं, तभी मैंने आप लोगों को कह दिया था कि ये गाड़ी मंदी से भर चुकी है और जहाँ कश्ती, कश्ती यानी वो कश्ती अगर ज़्यादा लोगों से वन डायरेक्शन में भर जाए और वहाँ पर बहुत सारा टाइम स्पेंड हो जाए तो समझ लेना चाहिए वो कश्ती हो डूबने वाली है। और क्या हुआ, डूब गई ना। पूरे सोशल मीडिया में, पूरी टीवी मीडिया में, टेलीविज़न में, कोई भी ब्रोकर गया, सबके रिसर्च डिपार्टमेंट सब यही कह रहे थे कि माल है तो काट दो या फिर Nifty को सेल कर लो, पुट को बाय कर लो। क्या हुआ आखिर, अपने अपना सोचा हुआ, अपन ने जैसा सोचा था वैसे ही हुआ। आशा करता हूँ मेरे जितने भी दर्शक हैं ना, वो कोई कमोडिटी में लॉस खा रहा है और ना ही इक्विटी में लॉस खा रहा है। यानी कम से कम अगर वो ट्रेडिंग नहीं भी कर रहा है, सिर्फ ऑब्जर्व भी कर रहा है, तो वो कहीं अगर वो अपने वीडियो, अगर उसका मन मंदी बनाने का है और अपना वीडियो देख के वो मंदी नहीं कर रहा है, रुक रहा है, तो उसने अपनी कैपिटल बचा ली। Money saved is money earn. बस अच्छा लगता है मुझे, मेरे ध्यान के हिसाब से बाज़ार चलता है तो खुशी होती है, लगता है कहीं ना कहीं आप लोग कुछ ना कुछ पैसा टूटने से बचा ही लेते होगे। बस ध्यान रखिए, कूद कूद के ट्रेडिंग नहीं करना है, जंप ने जंप नहीं करना है, डरना नहीं है, ग्रीड नहीं लानी अपने। ये यूट्यूब, आपके इस यूट्यूब चैनल से अगर पैसा बन रहा है तो चाचा चौधरी नहीं बनना है। आज बहुत सारे लोग चाचा चौधरी बने हुए हैं, कमोडिटी में खूब पैसा दिया बना के, आज कोई कॉल एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं।
तो उनको लग रहा है, यानी वो सब ट्रेडर की सबसे बड़ी परेशानी यही होती है। एक तो वो अगर लॉस खा लेता है तो उठ के सोचता है कि आज मैं सारा लॉस कवर कर लूँगा, और अगर प्रॉफिट कमा लेता है तो सोचता है कि कल जितना प्रॉफिट आज फिर से करूँगा। यही तो प्रॉब्लम है बॉस। लॉस मैं पहले पहले अपनी पहले वीडियो में भी कहा हूँ कि जिस दिन मुझे लॉस हो जाता है उस दिन मैं साइलेंट मोड पे चला जाता हूँ, ना मैं स्क्रीन देखता हूँ ना मैं बाज़ार के बारे में किसी से बात करता हूँ। और जिस दिन प्रॉफिट हो जाता है लंबा चौड़ा, जैसे कल परसों दो चार आठ दिनों में हुआ है, देखो ये मार्केट इतनी जल्दी जल्दी इतना ऊपर नीचे तो नहीं करेगा करेगा रोज़ रोज़ तो नहीं करेगा। ये साल में दो चार ही बार ऐसे चांस मिलते हैं जब मज़ा आ जाता है। तो उस चांस को कैपिटलाइज करो, मस्त अपने बैंक अकाउंट में पैसा लो और फैमिली के साथ एंजॉय करो। यही सब तो मौके होते हैं सेलिब्रेशन के। चलिए बात करते हैं Nifty की। किसी ने नहीं बोला होगा Nifty को तेज़ी, जब पूरा सोशल मीडिया सब चीख चीख के कह रहा था बेचो बेचो बेचो, तब मैं कह रहा था यहाँ से पलटने के पूरे पूरे आसार हैं, पलट गया बाजार। और आशा करता हूँ आप लोगों ने 220, एक पहले तो 150 का मैजिकल फिगर था, आज का लो देख लो 168 के आसपास का है, अपने मैजिकल फिगर को भी टच नहीं किया बाजार ने। यानी कि मैजिकल फिगर काम कर रहे हैं और आप लोगों को उन मैजिकल फिगर से मज़ा भी आ रहा है। बात करते हैं Nifty की। Nifty का सपोर्ट लेवल दिया था 12,018 का, 12,018, और रेजिस्टेंस दिए थे 12,150, 12,150 और 220 के। आ, मैजिकल फिगर इसका दिया था बारह एक सौ पचास, ट्वेल्व थाउजेंड वन फिफ्टी। आज इसका हाई पोस्ट हुआ है twelve thousand two seventy nine, लो पोस्ट हुआ है twelve thousand one sixty eight और क्लोज हुई है, क्लोज हुई है 12,271 में। जो कल के लिए सपोर्ट निकल के आ रहे हैं वो twelve thousand two twenty six, twelve thousand one seventy five। Resistance निकल के आ रहे हैं twelve thousand triple three, twelve thousand three ninety। इसका मैजिकल फिगर बन के आ रहा है twelve thousand one seventy five। Magical figure सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये हुई Nifty की बातचीत। अब बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty के रजिस्ट-, रेजिस्टेंस दिए थे, सपोर्ट दिया था 31,140 का और रेजिस्टेंस दिया था 31,475 का, 31,850 का। आज इसका हाई पोस्ट हुआ है thirty two two hundred, close low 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 post हुआ है 31,750 और क्लोज हुई है 32,150 में। इसका मैजिकल फिगर आप लोगों को दिया था thirty one seven eighty six, seven eighty six का मैजिकल फिगर दिया था। और इसका आज लो देखिएगा सेवन सेवन सिक्सटी, यानी मैजिकल फिगर को एक बार ही उसने झटके में 20-25 पॉइंट का लो लगा दिया और वहाँ से वो बढ़ चला ऑलमोस्ट 300 पॉइंट ऊपर। अगर किसी ने मैजिकल फिगर को भी याद, याद रख के उसका बाय इनिशिएट किया होगा उस लेवल के आसपास, तो उसको 200-300 पॉइंट तो मिले ही मिले। तो ये होते हैं लेवल्स के कमाल।
जो कल के लिए सपोर्ट बन के आ रहे हैं वो thirty one eight seventy five, दूसरा सपोर्ट थर्टी वन, पहला सपोर्ट बन के आ रहा है थर्टी टू वन फोर्टी थ्री। आज इसकी क्लोजिंग ही सपोर्ट के थोड़े ऊपर हुई, दो पाँच पॉइंट ऊपर हुई है, तो ये कल सपोर्ट की तरह काम करेगा या फिर इसकी रेंज के आसपास ये ट्रेडिंग हो सकता है थोड़ा टाइम और फिर भाग सकता है। थर्टी टू वन फोर्टी थ्री का पहला सपोर्ट, thirty one eight seventy five का दूसरा support, thirty two thirty thirty two thousand seven hundred का इसका रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है। Support thirty two one forty three, thirty one eight seventy five, resistance इसको सीधे बत्तीस हज़ार सात सौ का है। इसका जो मैजिकल फिगर है Bank Nifty का वो है thirty one thousand eight seventy five, Nifty का है twelve thousand one seventy five, bank Nifty का है थर्टी वन एट सेवेंटी फाइव। ये दोनों मैजिकल फिगर को याद रखिएगा और अगर बाय पोजीशन बनाते हैं तो रेजिस्टेंस को याद रखिएगा। आज Bank Nifty ज़्यादा कुछ परफॉर्म नहीं करी, तीन चार सौ पॉइंट चली पॉइंट चली है, लेकिन गैप अप अच्छी ओपनिंग दी। अब बात करते हैं स्टॉक स्पेसिफिक की। Stocks में हमने क्या रणनीति बनाई थी और उसमें क्या हुआ। पहले तो मैं आप लोगों को एक चीज़ अपडेट कर दूं कि अपने दो टारगेट अचीव हो गए, यानी कि दो होल्डिंग थी हमारे अकाउंट में। एक था अदानी, एक था अपने पास टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स कब का था? टाटा मोटर्स था हमारे पास सेवन्थ जनवरी का, जो हमने बाय इनिशिएट किया था 183 में। पहला टारगेट था उसका 191 का और दूसरा टारगेट था उसका, दूसरा टारगेट है उसका 202 का। पहला टारगेट अचीव हो चुका है। आशा करता हूँ आप लोगों ने इसको कैपिटलाइज किया होगा। आठ रुपये के आसपास मूवमेंट दी है, यानी ये होता है साढ़े चार परसेंट के आसपास इन परसेंटेज टर्म्स। दूसरा हमने एक आईबुल का कॉल इनिशिएट किया था जो कि कल ही इनिशिएट हुआ था 297 के आसपास, 298 के आसपास, और इसका टारगेट अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे तीन सौ, थ्री वन वन और थ्री वन एट। आज इसने तीन सौ अठारह को भी क्रॉस करके काफ़ी ऊपर का हाई लगाया आज। तो आज इसने हाई लगाया थ्री थर्टी टू एट्टी। तो इसमें भी हम लोगों ने करीब करीब six point seven one percent की रैली कैपिटलाइज की है। अभी तक अपन ने इस हफ्ते जो मैं परफॉर्मेंस वीडियो अपलोड करता हूँ उसमें सवा तीन टक्के के आसपास अपनी कैपिटल पे एक हफ्ते में हम लोगों ने चार दिन में मुनाफा निकाल चुका है। चलिए वो तो Performance Sheet देखिए, परफॉर्मेंस वीडियो वीडियो ज़रूर देखा करिएगा मेरी, तब आप वहाँ से अपने परफॉर्मेंस और अपने वीडियो के परफॉर्मेंस को मैच करके टैली कर सकते हैं, और अगर कहीं मिसमैच हो रहा है तो आप उन गलतियों को निकाल के सुधार सकते हैं। अब बात करते हैं आ, कल के लिए क्या स्टॉक नज़र आ रहे हैं। अच्छा, दूसरा इन्फोसिस सेल करने दिया था आपको 726 के आसपास, 730 का स्टॉप लॉस मेंटेन करना था और टारगेट अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे सात सौ चौदह रुपये और 714 और 708 के। आज इसका हाई पोस्ट हुआ है सेवन थर्टी वन फिफ्टी का, लो पोस्ट हुआ है सेवन वन फोर थर्टी का। 726 का हाई लगा के इसने कंफर्टेबली सेल मिल रहा था वहाँ पर, इसने लो लगाया सेवन वन फोर थर्टी का। मेरा टारगेट आप लोगों को दिया हुआ था सेवन वन फोर का। कुछ लोगों के मुझे मैसेज भी आए कि सर हमने सात सौ पंद्रह में बुक कर लिया। मैंने कहा very good, happy for you. लेकिन मैं अपनी Performance Sheet में इसका स्टॉप लॉस हिट दिखा रहा हूँ, प्रॉफिट बुक नहीं दिखा रहा हूँ। तो सेवन थर्टी का स्टॉप लॉस हो गया मेरा। ये होती है ईमानदारी। दूसरा, DR REDDY दिया था बाय करने के लिए, कॉल इनिशिएट नहीं हो पाया, दो रुपए की वजह से उनतीस सौ में बाय करने वाला था, उनतीस सौ दो का इसने लो पोस्ट किया, तो मैं उसको अपने रिकमेंडेशन शीट में नहीं चढ़ा रहा हूँ, हालांकि वो बीस तीस रुपये वहाँ से ऊपर गया। ये भी होती है ईमानदारी। दूसरा, तीसरा, बाकी जो हमने कॉल इनिशिएट करने बोले कहा अपन ने रिकमेंड किए थे DR REDDY, रिलायंस इंडस्ट्री, सब कोई लेवल तक नहीं आया। अब कल के लिए क्या रणनीति नज़र आ रही है? कल वापस से आप लोगों को DR REDDY अगर ट्वेंटी नाइन हंड्रेड और ट्वेंटी नाइन वन फाइव की रेंज में मिले, उनतीस सौ और उनतीस सौ पंद्रह की रेंज में, तो इसको बाय करिए। अट्ठाईस सौ पचपन, twenty eight, twenty eight fifty five का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए। टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं three zero three three, three one one five. मेरे Cash Equities के बाय कॉल सारे डिलीवरी बेस्ड कॉल होते हैं, आपको बाय करके होल्ड करना होता है, लेकिन अपने को एग्जिट बहुत जल्दी मिल जाती है क्योंकि हम एंट्री करने में बहुत टाइम लगाते हैं। तो हमारा फॉर्मूला ये है कि enter late exit fast. I mean जब तक हमारे ट्रिगर प्राइस, जब हमारे ट्रिगर प्राइस पे बाजार आता है और अगर उसके, उसका ब्रेकआउट देता है तो उसकी स्पाइक बहुत फास्ट होती है, इसलिए हमारी एग्जिट कंपैरेटिवली जल्दी हो जाती है नॉर्मल इन्वेस्टर की तरह। नॉर्मल इन्वेस्टर को तो बस ऐसा रहता है कि इन्वेस्ट कर दिया और पकड़ के बैठ गए। दूसरा call Sun Pharma, Sun Pharma को फोर थर्टी एट के आसपास बाय करना है, फोर थर्टी टू का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, फोर फोर्टी सिक्स, फोर फिफ्टी टू के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तीसरा YES BANK, YES BANK की कल बोर्ड मीटिंग है, अगर कुछ पॉजिटिव आउटकम आते हैं उनकी फंड रेजिंग हो जाती है। हालांकि उनके पिछले कई काफ़ी दिनों काफ़ी मीटिंग्स में उनकी फंड रेजिंग नहीं हो पाई और कुछ पॉजिटिव कंक्लूजन नहीं आ पाया। कल देखते हैं किस तरह के आउटपुट्स आते हैं। कल YES BANK को फोर्टी सेवन के आसपास बाय करना है, पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे, फोर्टी फाइव एट्टी का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, फोर्टी नाइन फिफ्टी और फिफ्टी वन फिफ्टी तक के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चौथा कॉल TITAN TITAN का इलेवन फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन के आसपास बाय करना है, ग्यारह सौ छप्पन संतावन के आसपास स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, ग्यारह सौ चौवालीस इलेवन फोर्टी फोर टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इलेवन सेवेंटी एट, ग्यारह सौ अठहत्तर रुपये और ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये। पांचवा call Bajaj auto, Bajaj auto को आप लोगों को बाय इनिशिएट करना है थ्री जीरो सिक्स जीरो के आसपास, थ्री जीरो टू फोर का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, three one zero five, three one six zero, thirty two hundred तक के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो अभी हमारे पास सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि बाज़ार इतना अनाप शनाप चला, लेकिन हमारे पास होल्डिंग कुछ भी नहीं है। मोस्टली सबके प्रॉफिट अचीव बुक हो चुके हैं। मैंने कल के लिए भी आप लोगों को कॉल्स दे दिए हैं।
पांच कॉल हैं, इसमें से देखिए कौन सा बाजार अपने प्राइस रेंज पे आता है, कौन सा नहीं आता है। काफ़ी सारे बाजार तो काफ़ी टाइम काफ़ी टाइम बाजार अपने प्राइस रेंज में नहीं आ पा रहा है, तो हम लोग उसको छोड़ देते हैं। जंप करके ट्रेड नहीं करना है, बस इस ध्यान इस बात को ध्यान रखिए। कछुए की चाल चलनी है, अपने आप को बार बार बोलिए मैं कछुआ हूँ, मैं कछुआ हूँ, मैं कछुआ हूँ, आप अपने आप लाइन पे रहेंगे। आशा करता हूँ आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स फैमिली के साथ भी शेयर करिए और नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं और कर सकते हैं मेरे बताई हुई रणनीतियों को एग्जीक्यूट और जुड़ सकते हैं डायरेक्ट मेरे साथ व्हाट्सएप में। Thank you so much for watching my video. जय हिंद, जय भारत।